नमस्कार, ek news 24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ शिवानी। रुपौली विधानसभा उपचुनाव को लेकर जो उलझने जारी थी इस पर विराम लग गया है। जी हां, उलझनों को अब सुलझाते हुए राजद के तरफ से बड़ा एक्शन लिया गया है, यानी कि बिहार में खेला होने वाला है। बता दें आपको कि रुपौली विधानसभा से पांच बार विधायक रही बीमा भारती इस बार चुनाव लड़ने के फिराक में नहीं थी। यानी कि आपको बता दें कि चुनाव के बाद जैसे ही हलचल तेज हुई थी, यानी कि लोकसभा चुनाव के बाद से जिस कदर बीमा भारती की हार हुई थी उसके बाद से वो काफी उदास चल रही थी। लेकिन यहां पर देखा जाए तो रुपौली विधानसभा उपचुनाव जारी होने जा रहा है और इसको लेकर सभी गठबंधन यानी कि छोटे घटक दल भी इस बार लग गए हैं कि रुपौली विधानसभा सीट अपने कब्जे में करना है। बता दें आपको कि बीमा भारती के इस्तीफे के बाद से यहां पर सीट खाली है और रुपौली विधानसभा के सीट खाली होने की वजह से यहां पर उपचुनाव कराया जा रहा है। यानी कि विधानसभा उपचुनाव में रुपौली विधानसभा सीट जो है वो काफी हाईलाइटेड है और इसकी खास वजह भी है। देखिए, बता दें आपको कि जदयू का कहीं ना कहीं प्रतिष्ठा का सीट है, तो वहीं पर ईडी गठबंधन के लिए भी यह एक प्रतिष्ठा का सीट बना हुआ है, राजद के लिए भी यह एक प्रतिष्ठा का सीट बना हुआ है। बता दें आपको कि राजद के पाले में गई बीमा भारती पांच बार विधायक रह चुकी हैं। लोकसभा चुनाव के ठीक पहले बीमा भारती ने जदयू को छोड़कर राजद के खाते में जाकर, यानी राजद का दामन थामा और उसके बाद से उन्होंने ये भी कहा कि जदयू में उनको उस सम्मान के पात्र जो वो हैं उन्हें वो नहीं सौंपा जा रहा है, नहीं मिल रहा है। यानी जदयू में एक महिला कैंडिडेट को वो जगह नहीं मिल रहा है, इसीलिए कई अंदरूनी यूं कहें तो नाराजगी भी थी और इसके वजह से बीमा भारती जो है वो आरजेडी में आ गई और इसी की वजह से यहां पर सीट खाली है तो उपचुनाव कराए जा रहे हैं। तमाम जो तैयारी है वो जारी है। रुपौली विधानसभा की बात करें तो यहां पर जदयू के तरफ से कलाधर मंडल को उतारा गया है, जो कि 2020 तक आरजेडी के साथ रहे हैं। और बताएं आपको कि अब लोकसभा चुनाव के जैसी नजदीकी बढ़ी थी उसी दौरान वो जदयू के पास आ गए, लेकिन यहां पर कलाधर मंडल को इसलिए उतारा गया है क्योंकि जदयू उन पर विश्वास जता रही है। लेकिन विपक्ष के तरफ से अभी कोई भी स्पष्टीकरण इस मामले में नहीं दिया गया, यानी कि कैंडिडेट को लेकर अटकलबाजी जारी है, लेकिन यहाँ पर बहुत बड़ा सवाल भी है और बहुत बड़ी खबर भी निकलकर सामने आ रही है। आपको विस्तार से आगे बताएंगे। इससे पहले आपको बता दें कि रुपौली विधानसभा उपचुनाव 10 जुलाई को यहाँ पर मतदान होना है और 13 जुलाई को नतीजे आने वाले हैं। चुनाव आयोग ने सभी नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दी है, लिस्ट तैयार कर दिया है। 21 जून तक यहां आखिरी तारीख है, कैंडिडेट्स नामांकन कर सकते हैं। अंतिम तिथि भी यहां पर सामने आ गई है। लेकिन सबसे बड़ी बात कि चुनाव आयोग ने जिस कदर रुपौली विधानसभा में तैयारी की है, कैंडिडेट्स इससे दो गुना तैयारी में जुट गए हैं। बता दें आपको कि राजद भले ही यहां पर कंफ्यूजन में है, क्योंकि बीमा भारती एक तरफ नहीं चाह रही है कि वो चुनाव लड़े, उनके पति चुनाव लड़े, उनका ये मानना है। और वो ये इस बात को लेकर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के पास गई थी। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से इस मामले पर उन्होंने लगातार चर्चा भी किया था, लेकिन कोई बात निकलकर सामने नहीं आई। लालू प्रसाद यहां तक कहते हैं कि जो मैं कहूंगा वही करना है, किसी भी विधायक को मुझसे परे नहीं जाना है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह हो जाती है कि रुपौली विधानसभा में जहां पर जदयू ने कैंडिडेट का ऐलान कर दिया है, यहां पर त्रिकोणीय मुकाबला नापा जा रहा है। कैसे, ये भी आपको बता देते हैं। यहां पर शंकर सिंह जो कि लोजपा रामविलास के सदस्य हुआ करते थे, उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने इस्तीफा इसलिए दिया है कि उनका मानना है कि लोजपा ने उन्हें रुपौली विधानसभा के लिए चुनाव लड़ने के लिए टिकट नहीं दिया। चिराग पासवान का मानना है कि रुपौली में जदयू ने कैंडिडेट उतार दिया है, पार्टी विरोधी काम वो नहीं कर सकते हैं, यानी कि एनडीए गठबंधन के खिलाफ नहीं जा सकते, इसलिए शंकर सिंह को यहां से टिकट नहीं दिया गया। तो शंकर सिंह ने यहां से निर्दलीय चुनाव लड़ने का फैसला कर लिया है। यानी रुपौली विधानसभा सीट पर देखा जाए तो शंकर सिंह जो है वो जदयू कैंडिडेट और साथ ही साथ राजद कैंडिडेट को कहीं ना कहीं भारी कंपटीशन देते हुए नजर आ रहे हैं। मामला त्रिकोणीय बन गया है। उन्होंने कहा है कि मैं निर्दलीय चुनाव लड़ूंगा, हालांकि अभी उन्होंने साफ साफ इस पर कोई स्पष्टीकरण नहीं दिया है। ये भी आपको बताते चलते हैं कि यहां पर आरजेडी जो है वो बहुत बड़ा गेम खेलने जा रही है। क्या है, एक तरफ देखा जाए तो जदयू ये समझ रही थी कि आरजेडी के अंदर अंदरूनी पार्टी में गड़बड़ी चल रही है और रुपौली विधानसभा टारगेट बनाकर एनडीए चल रही है, इसलिए जदयू ने साफ साफ कहा है कि यहाँ पे मेरे कैंडिडेट्स उतारे जाएंगे और जो कि उन्होंने उतार दिया। साफ साफ आपको बता दें कि पांच बार विधायक रही बीमा भारती ने इस बार चुनाव लड़ने से कहीं ना कहीं दूरी बनाई और वो चाहती है कि उनके पति अवधेश मंडल जो है वो चुनाव लड़े। लेकिन लालू प्रसाद यादव ने यहां पर एक अच्छा खासा समीकरण बनाया और पूरा सिस्टम सेट कर दिया, यानी कि ना ही बीमा भारती को प्रॉब्लम होगा और ना ही अवधेश मंडल को प्रॉब्लम होने वाला है। वो कैसे, ये भी आप समझ लीजिए, क्योंकि रुपौली विधानसभा उपचुनाव काफी नजदीक है। ऐसे में यहां पर सीट अपने कब्जे में करना राजद के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वहीं पर एनडीए गठबंधन के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके बाद चुनावी रणनीति तय करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि इस बार के लोकसभा चुनाव में आरजेडी ने बेहतर परफॉर्मेंस दिया है, हालांकि उनका जो टारगेट था उनसे पीछे वो रह गए। सबसे बड़ी बात हो जाती है कि लालू प्रसाद यादव ने, सूत्रों के हवाले से जो जानकारी मिल रही है उसके तहत मैं आपको बता रही हूं कि लालू प्रसाद यादव ने यहां पर एक प्रोग्राम सेट कर दिया है, यानी कि इसी सिस्टम के तहत विधायकों को रहकर चुनाव में अपना हाथ जमाना है। जैसा कि बताया, लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव ने साथ मिलकर यह फैसला कर लिया है। सूत्रों के हवाले से जानकारी निकलकर सामने आई है कि रुपौली विधानसभा उपचुनाव के लिए बीमा भारती इस बार उपचुनाव लड़ेंगी। देखिए, कैंडिडेट का ऐलान अब जल्द हो जाएगा। सूत्रों के हवाले से जानकारी निकल के आ रही है कि बीमा भारती रुपौली विधानसभा से उपचुनाव लड़ेंगे और इसके ठीक बाद 2025 को होने वाले विधानसभा चुनाव में अवधेश मंडल को मौका दिया जाएगा। और यही सबसे बड़ी वजह है कि रुपौली सबसे हाईलाइटेड विधानसभा सीट, पूर्णिया लोकसभा चुनाव के दौरान रुपौली भी सबसे हाईलाइटेड विधानसभा क्षेत्र रहा, लेकिन यहां से बीमा भारती की हार जिस कदर हुई है वो निराश है, लेकिन उपचुनाव बीमा भारती लड़ेंगी। काफी कुछ अटकलबाजी है, जल्द ही औपचारिक तौर पर जो ऐलान होगा उसी को सही ऐलान माना जाएगा। फिलहाल इस रिपोर्ट में आपकी क्या कुछ राय है, आप हमारे कमेंट बॉक्स सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। इस वीडियो को आप हमारे YouTube channel ek news 24 पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कर लीजिए, फॉलो कीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में नए मुद्दे के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।